हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका Marine Engineering Hub में। मैं आपका narrator chief engineer Ravi Gupta. आज हम बात करेंगे bunkering के बारे में। bunkering में क्या क्या प्रिकॉशन लेना चाहिए, bunkering का चेकलिस्ट में क्या होता है और bunkering के स्टार्टिंग में क्या हमें चेक करना चाहिए और bunkering में क्या क्या इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट होते हैं जो हमें मस्ट है, हमें करना ही चाहिए चेक। उसके साथ साथ bunkering में प्रिकॉशन क्या लेना है और SOPEP का एक सिंपल सा आइडिया दूंगा और उसके साथ हैजर्डस क्या होता है bunkering में। और फिर हम बात करेंगे bunkering में रिसेंटली एक इंसिडेंट हुआ है 28 अक्टूबर को Singapore में, उसके बारे में। सो फ्रेंड, आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाला है। आज की वीडियो के अंत तक आपको कंप्लीट नॉलेज हो जाएगा bunkering operation को लेके। ये एक ओवरऑल वीडियो है जिसमें मैं ओवरऑल चीज़ bunkering के इंपॉर्टेंट पार्ट को कवर करूंगा और जिससे आपको मैं ये एक मन में डालना चाहूँगा जिससे आप कभी bunker ले शिप में तो आप ये चीज़ों का ध्यान रखें। सो स्टार्ट करते हैं bunkering का वीडियो। bunkering का वीडियो स्टार्ट करने के पहले मैं बताना चाहूँगा, Marine Engineering Hub एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आपको वीडियो आपके एग्ज़ाम के लिए, इंटरव्यू के लिए या आपके ओरल के लिए बहुत ही लाभदायक होंगे अगर आप देखेंगे तो। इन सारे वीडियो में मैंने बहुत ही कॉम्पैक्ट सिनॉप्सिस बताया है जिससे आप इंटरव्यू, ओरल्स और रिटन एग्ज़ाम आराम से लिख सकते हैं सिर्फ वीडियो देख के। हर एक कॉन्सेप्ट को मैंने कॉन्साइज किया है और अच्छे से प्रेजेंट किया है। प्लीज़ आप देखें मेरे प्लेलिस्ट में जाके अपने अनुसार वीडियो और लाइक करें, सब्सक्राइब करें और प्लीज़ शेयर करना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं bunkering का वीडियो। सो, पहला बात कॉन्सेप्ट आता है दिमाग में कि bunkering होता क्या है। तो जैसे आप देख पा रहे हैं ये दो जहाज है। bunkering का मतलब ये है transfer of oil from one ship to other, मतलब जहाज को एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट में जाने के लिए तेल लगता है। वो तेल जहाज ट्रांसफ़र करवाता है एक bunker शिप से दूसरे मेन कार्गो वेसल में, ताकि वो जा सके अपने नेक्स्ट डेस्टिनेशन तक। सो bunkering क्या है, एक प्रोसेस है जिसमें शिप अपना रिफ्यूलिंग कराता है। मतलब सिंपल सी बात हमें बोला जाए, अगर आपके पास कार है और कार का अगर टंकी खाली हो गया है तो उसको आप रिफ्यूल कराने के लिए जैसे पेट्रोल पंप में जाते हैं, वैसे ही शिप अपना तेल अपना टंकी को रिफ्यूल कराने के लिए आपके bunker पोर्ट्स में जाता है, जहाँ पे वो अपना टैंक को रिफिल करवाता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि सेफ bunkering क्या होता है। तो सेफ bunkering का मतलब ये है कि आप जब भी ऑयल का ट्रांसफ़र कर रहे हैं एक शिप से दूसरे शिप, आपको ये इंश्योर करना है कि आप सी पे, आप ये जो समुद्र है इस पे एक बूंद भी ना गिराए, आप एक शिप से दूसरे शिप पे कैसे ऑयल ट्रांसफ़र करेंगे, वो है आपका सेफ bunkering. तो उसके लिए बेसिकली क्या है, आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट सेफ्टी चेक करने पड़ते हैं।
सेफ्टी चेक में हम क्यों कर रहे हैं? सेफ्टी चेक इसलिए कर रहे हैं ताकि ऑयल स्पिल, फायर और किसी तरह का कॉन्टेमिनेशन ना हो। उसके साथ साथ हम रूल्स एंड रेगुलेशन जो है आपका marpol का बनाया हुआ उससे हम कंप्लाई करें और इन्वायरमेंटल को प्रोटेक्ट कर पाए। सो, अगर आपको किसी ने पूछा कि हम bunkering operation में क्या चीज़ क्या ध्यान रखते हैं, तो आपको आंसर देना है इन चीज़ों का। हम ध्यान रखते हैं कि ऑयल स्पिल ना हो, हम ध्यान रखते हैं कि फायर ना हो, हम ध्यान रखते हैं कि कॉन्टेमिनेशन ना हो, और उसके साथ साथ सबसे इम्पोर्टेंट हम ये ध्यान रखते हैं कि कोई तरह का इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन स्टैंडर्ड वॉलेट ना हो और रूल्स एंड रेगुलेशन हम माने। इन चीज़ों को करने के लिए, इन चीज़ों को अचीव करने के लिए हमें बंकर चेकलिस्ट को by heart each and everything को फॉलो करना पड़ेगा। हमें shipboard oil pollution emergency plan को फॉलो करना पड़ेगा और potential hazard like oil spill और फायर रिस्क को एनालाइज करके उसका स्टेप लेना पड़ेगा। सो, अब जानते हैं वन बाय वन, जैसे मैंने बोला जो हम ये चीज़ों का ध्यान रखते हैं। तो पहला चीज़ है bunker checklist. So bunker checklist क्या है? बेसिकली ये एक तरह का चेकलिस्ट है जो दिखता इस प्रकार का है, जिसमें वन बाय वन पॉइंट लिखा हुआ है जिसे हमें गो थ्रू करना पड़ेगा और फिर हमें टिक मारना पड़ेगा। इससे क्या होता है कि हम ये इंश्योर करते हैं कि हमने हर कुछ स्टेप बाय स्टेप चेक किया और वो चीज़ प्रॉपर चीज़ कंडीशन पे है। तो उससे क्या होता है कि हम रिस्क को एनालाइज करके एलिमिनेट कर रहे हैं। सो बंकर चेकलिस्ट में अगर आप क्वेश्चन पूछे बंकर चेकलिस्ट में की एलिमेंट बताओ क्या है, तो बेसिकली बंकर चेकलिस्ट में पहला की एलिमेंट होता है कि होस और कनेक्शन जो है वो सही से लगा है कि नहीं। दूसरा की एलिमेंट होता है कम्युनिकेशन और इमरजेंसी रिस्पॉन्स का रेडीनेस। कम्युनिकेशन किसमें? कम्युनिकेशन बिटवीन द टर्मिनल्स, या आपका शिप से शिप कर रहे हैं तो one ship to other ship. और उसके साथ साथ इमरजेंसी रिस्पॉन्स रेडीनेस मतलब हो गया कि आप बंकर को कितनी जल्दी स्टॉप करेंगे अगर कोई आपका हैजर्डस सिचुएशन अराइज होता है, और किस तरह आप रिएक्ट करेंगे उसका तैयारी आपका किस तरह है, उसे कहते हैं हम लोग इमरजेंसी रिस्पॉन्स रेडीनेस। उसके साथ साथ कंफर्म करना फ्यूल क्वांटिटी और क्वालिटी किस तरह का है, और आपका पूरे प्रोसेस को प्रॉपरली मॉनिटर करने के लिए क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी पड़ेगी। सो, उसके लिए मैं बात करना चाहूँगा प्री bunkering प्रिपरेशन चेक, जो है मस्ट, अगर आप शिप पे बंकर लेने जा रहे हैं तो आपको ये मस्ट ध्यान रखना पड़ेगा। पहला चीज़ आपको ध्यान रखना है कि आप जितने भी, सपोज आपके दो, दो टैंक हैं, वन पोर्ट और टू पोर्ट, ओके, सो ये जानते हैं। सपोज आपके दो टैंक है, एक इधर है और एक आपका इधर है। सो आपका ये दो टैंक है, one port and two port, two starboard, suppose one starboard one port आपका दो टैंक है। सो, जिस टैंक में आप लेना है उस टैंक का ये इंश्योर करना है कि सारे वाल्व इन आउट सब कुछ बंद होने चाहिए। इसका जो एयर वेंट है, इसके ऊपर एक एयर वेंट होता है, ये एयर वेंट आपका क्लियर होना चाहिए। उसके साथ साथ आपका ओवरफ्लो टैंक, मतलब हर शिप में एक ओवरफ्लो टैंक होता है, वो ओवरफ्लो टैंक का साउंडिंग आपको बिफोर ले लेना है। और उसके साथ जब आपका bunkering चालू हुआ, जब आपने बंकर लेना चालू किया, सपोज आप इस टैंक में बंकर ले रहे हैं, तो उस टाइम पे आपको इस टैंक का साउंडिंग लेना ही है, उसके साथ साथ आपको ओवरफ्लो टैंक का साउंडिंग लेना है, उसके साथ साथ बाकी सारे टैंक का साउंडिंग लेना है, ताकि ये इंश्योर कर सकें कि सिर्फ तेल जिस टैंक में आप लेना चाहते हैं उसी टैंक में जा रहा है। उसके साथ साथ आप bunkering के पहले पहले ये इंश्योर करेंगे कि आपका सारा वाल्व बंद है, ओवरफ्लो टैंक का साउंडिंग ले लेंगे। उसके बाद आप हाई लेवल अलार्म चेक करेंगे। हर बंकर टैंक में नॉर्मली क्या होता है, एक आपका हाई लेवल अलार्म लगा होता है जो आपका 90% होने पे आपका अलार्म आता है। सो किसी में 85 का होता है, किसी में 90% सेटिंग होता है, उसके हिसाब से आपका अलार्म आता है। सो आपको ये इंश्योर करना है कि ये आपका फ्लोट बराबर काम कर रहा है। आपको यहाँ से सिर्फ शॉर्ट करके चेक नहीं करना कि यार ये, ये काम कर रहा है, नहीं, आपको फ्लोट को लिफ्ट करके चेक करना है कि आपका फ्लोट काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। अगर आपको प्रोविजन दिया हुआ है तो, अगर नहीं दिया हुआ है then you will you can sort it and check ये आपका काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। सो, पहले चेक करना है कि सारा वाल्व जितना बंकर टैंक जिसमें लेना है वो बंद है, आपका एयर वेंट आपका क्लियर है कि नहीं, आपका ओवरफ्लो टैंक आपका खाली होना चाहिए, आपका हाई लेवल अलार्म प्रॉपरली आपका काम करना चाहिए। उसके बाद आपका जो साउंडिंग टेप है वो आपका क्लियर होना चाहिए, कोई किंक नहीं होना चाहिए उसमें, क्लियरली विजिबिलिटी होना चाहिए। अगर आप गैस ऑयल ले रहे हैं तो आपको ऑयल फाइंडिंग पेस्ट भी साथ रखना है, ठीक है। उसके साथ साथ आपको प्रॉपरली सारे वाल्व को, अभी आप अगर बंकर लेने जा रहे हैं, सपोज आपको ये टैंक में अगर बंकर लेना है तो इसके साथ जो आज जितने भी वाल्व है प्रॉपरली आपको मार्क करने हैं, अलाइन करने हैं, ओपन करने हैं और क्रॉस चेक करवाना है अदर सीनियर ऑफिसर से। उसके साथ साथ अगर आपका कोई फिल्टर है लाइन में तो वो आपका क्लीन होना चाहिए, प्रॉपरली सील होना चाहिए। होस आपका प्रेशर टेस्ट होना चाहिए, जो नॉर्मली क्या होता है वन ईयर या six month depending upon the company check होना चाहिए। और सबसे इम्पोर्टेंट क्या है आपको कि आपका जो ये कनेक्शन है, अभी ये bunker मैनिफोल्ड जो कनेक्शन है, ये कनेक्शन पहला चीज़ है ड्रिप ट्रे के अंदर होना चाहिए। दूसरा ड्रिप ट्रे क्या होता है, ये नीचे एक ट्रे प्रोवाइड किया होता है सेव ऑयल ट्रे, ये सेव ऑयल ट्रे के अंदर होना चाहिए। उसके साथ साथ कोई भी लीकेज, मतलब ये जो आपको कनेक्शन बनाया गया है इस पे जब आप bunker स्टार्ट करेंगे तो ये इंश्योर करने का कोई भी प्रकार का एक स्मॉल लीकेज भी ना हो। उसके साथ साथ आपका होस्ट कंडीशन जो है या आपका जो bunker का जो मैनिफोल्ड कंडीशन है वो क्लीन होना चाहिए, कोई तरह का रस्ट नहीं होना चाहिए, कोई शॉर्ट पैच नहीं होना चाहिए, ये सब इंश्योर करेंगे। उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये जो सेव ऑयल ट्रे का आपका प्लगिंग करना है। इसके साथ साथ बाकी आसपास जितने भी स्क्रपर हैं, जितने भी स्क्रपर्स हैं उसको आपको प्लग करना है और टाइम टू टाइम इंस्पेक्ट करना है। सो, आपका बेसिकली क्या हो गया, आपने होस्ट टेस्ट कर लिया, bunkering प्रॉपरली कनेक्ट है कि नहीं कनेक्ट है। उसके बाद कंपनी का रिक्वायरमेंट होता है Continuous सैंपल एनालिसिस। सो कोई कोई में ऐसे वाल्व प्रोवाइड किया जाता है और किसी किसी में नहीं किया जाता है। तो उसके साथ क्या करेंगे, ये होता है आपका Continuous Drip सैम्पलर, इसे आप लगाएं। इसमें यहाँ पे यहाँ पे होल है, जब भी ऑयल इसके थ्रू पास करेगा ऐसे, सो ये होल से ऑयल नीचे जाएगा और यहाँ से गिरेगा। आप ये लगा दें, इसको यहाँ पे लगा दें और ऑयल ड्रॉप बाय ड्रॉप आप फ्लो को यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। सो बेसिकली ये चीज़ इंपॉर्टेंस है जो आपको ध्यान रखनी पड़ेगी प्री bunkering में। अब बात करते हैं आपके शिप शोर चेकलिस्ट के बारे में, जो आपको जब भी आप अनाउंसेड होंगे तो आपको ये साइन करवाना पड़ता है। अब इंपॉर्टेंट है, बात करते हैं हैजर्ड के बारे में। जैसे मैंने बताया था कि शिप का bunkering का सबसे पहला हैजर्ड है ऑयल स्पिल। सो उसके लिए आपको SOPEP का इक्विपमेंट, जो क्या होता है, जैसे आपका बकेट हो गया, ऑयल ड्रम हो गया, विल्डन पंप हो गया, broom, shovel, absorbent pad, sawdust, oil boom, rubber boot, ये सारा कुछ आपको इस SOPEP लॉकर में रखा होता है, जो आपको बेसिकली bunkering जहाँ पे हो रहा है उसके पास रखना पड़ेगा। अगर आपका bunkering यहाँ पे हो रहा है तो आपको नियर बाई SOPEP का इक्विपमेंट रखना पड़ेगा और उसके साथ साथ आपको ये इंश्योर करना पड़ेगा सारा स्क्रबर आपका प्लग रहे, ताकि अगर किसी तरह का आपका ऑयल पोल्यूशन होता है तो आपका इमरजेंसी रिस्पॉन्स जो है वो आपका क्विक हो और आप टाइम वेस्ट ना करें इक्विपमेंट को लाने में। सो पहला हैजर्ड जो आपका ऑयल पॉल्यूशन है उसको काउंटरैक्ट करने के लिए आप SOPEP का इक्विपमेंट bunkering के सामने रख रहे हैं। ठीक है, बेसिकली SOPEP में क्या होता है, SOPEP एक तरह का इमरजेंसी रिस्पॉन्स प्लान है जो डिजाइन किया जाता है स्पिल को हैंडल करने के लिए। इसमें बेसिकली क्या होता है, इमरजेंसी कॉन्टैक्ट लिस्ट रहता है, आपका इन्वेंट्री होता है जो मैंने बताया आपको, ये सारे रहेंगे, और उसके साथ साथ प्रोसीजर रहेगा कि किस तरह आप ऑयल स्पिल को मिटिगेट कर सकते हैं। अब बात करते हैं दूसरा जो हैजार्ड है वो आपका फायर है। फायर को अगर आपको अवॉइड करना है, जैसे आप ये देख पा रहे हैं आपको ऑयल स्पिल हो गया bunkering के दौरान, अगर उसके साथ कभी कभी फायर हो जाता है जो दिखता कुछ इस प्रकार का है, bunkering के दौरान आपका फायर लग गया। अगर फायर है लग गया है तो उसको अवॉइड करने के लिए आप क्या क्या करेंगे, आपको बेसिकली क्या करना है कि अगर जब आप Bunker ले रहे हैं तो उसके पास आप SOPEP का इक्विपमेंट तो रख रहे हैं, उसके साथ साथ आप फायर एक्सटिंग्विशर का सामान, जैसे स्मॉल फायर को विथहेल्ड करने के लिए आप स्मॉल पोर्टेबल फायर एक्सटिंग्विशर रखेंगे। दूसरा, आपको होस को रिग करके रखना पड़ेगा, आपको फायर होस को रिग करके रखना पड़ेगा, चार्ज कंडीशन में नहीं रखना है, बस रिग करके रखना पड़ेगा ताकि कुछ भी हो तो फटाक से फायर पंप चालू किया, फायर पंप चालू किया और we can start fighting the fire. So ये आपको इमरजेंसी रिस्पॉन्स रेडीनेस के अंतर्गत करना ज़रूरी है। सो ऑयल स्पिल के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, SOPEP equipment और क्रू को ट्रेनिंग दे रहे हैं और रेगुलर इंस्पेक्शन कर रहे हैं और टाइम टू टाइम मॉनिटर कर रहे हैं। फायर हैजार्ड के लिए हम लोग बेसिकली क्या कर रहे हैं, फोम एक्सटिंग्विशर हो गया या आपका जो भी सिस्टम एक्सटिंग्विशर सिस्टम डेक पे है उसको रेडीनेस कंडीशन पर रख रहे हैं, उसके साथ साथ चार्ज होस रख रहे हैं और उसके साथ साथ स्मॉल फायर फाइट करने के लिए पोर्टेबल फायर एक्सटिंग्विशर भी रख रहे हैं। अगर कोई तरह का कॉन्टेमिनेशन होता है तो वो आपका कहाँ अफेक्ट करेगा, वो बेसिकली क्या करेगा, अगर कोई तरह का वाटर कंटेमिनेशन कुछ कंटेमिनेशन हो गया तो वो आपका इंजन का लाइफ को अफेक्ट कर सकता है, इंजन का परफॉर्मेंस अफेक्ट कर सकता है। उसके लिए हमें ये ध्यान देना है कि जब भी हम सैम्पलिंग के लिए जो ऑयल भेज रहे हैं या फ्यूल भेज रहे हैं वो प्रॉपरली हम लोग कलेक्ट करें ताकि हमें प्रॉपर एनालिसिस मिले, ताकि हमारा इंजन अफेक्ट ना हो। मतलब आप ये समझिए, ये जो आपका Continuous ड्रिप एनालिसिस है, जैसे मैंने बताया था कि यहाँ से अगर आपका मान लीजिए ऑयल फ्लो हो रहा है, ऐसे ऑयल जा रहा है और ये चीज़ आपने ऐसे लगा दिया और इसके नीचे आपका यहाँ पे सैंपल, यहाँ पे ये ऑयल गिर रहा है। सो बेसिकली क्या हो रहा है कि, कि Continuous ड्रिप करने के कारण आपका जो सैंपल कलेक्ट हुआ और इसको जब आपने भेजा लैब में, तो इससे आइडिया आता है कि जो आपको Bunker आपको मिला है वो किस कंडीशन का मिला है। अगर वो आपको ऑफसेट निकला तो आप इसको डी Bunker कर सकते हैं। अगर सब कुछ सही है तभी आप इसको यूज़ करें। उसके साथ क्या होगा कि आपका इंजन बर्बाद होने से या ख़राब होने से बच जाएगा।
दोस्त, अब बात करते हैं प्रिवेंटिव मेजर जो हम लोग bunkering में ले सकते हैं। तो जैसे मैंने पहले बताया कि आपको चेकलिस्ट कंप्लीट करना है, इक्विपमेंट को चेक करना है, कम्युनिकेशन को चेक करना है। bunkering के दौरान आपको सबसे इंपॉर्टेंट bunkering के दौरान पहला चीज़ है कि आपको सारे टैंक का साउंडिंग फ्रिक्वेंट 15 से 20 मिनट के बीच में लेना है और ये इंश्योर करना है कि जिस टैंक में आप बंकर ले रहे हैं उसी में से फ्यूल जा रहा है, बाकी और किसी में फ्यूल नहीं जा रहा। पोस्ट bunkering में आपको फ्यूल का क्वांटिटी और क्वालिटी चेक करना है और होस को केयरफुली रिमूव करना है और डॉक्यूमेंट प्रोसेस को कंप्लीट करना है ताकि रिकॉर्ड कीपिंग के लिए सही रहे। सो ओवरऑल अगर मैं बोलूँ bunkering में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, सो पहला चीज़ है बंकर चेकलिस्ट, जिससे आपका प्री bunkering आपका चेक होता है। दूसरा चीज़ रेडीनेस कंडीशन में बोलूँ तो वो है आपका SOPEP और आपका फायर हैजर्ड के लिए फोम सिस्टम और चार्ज होस या अलाइंड होस यूज करेंगे हम जब अगर कोई दिक्कत हुआ तो। उसके बाद क्या है कि अवेयरनेस, मतलब हर जो जो पर्सन या पार्टी इन्वॉल्व है bunkering operation में, आपको ये नहीं होना है कि ये bunkering है, छोटा सा bunkering है, कम बंकर और कुछ होगा नहीं। एक्सीडेंट कभी भी हो सकता है। सो आपको हमेशा अलर्ट रहना है पूरे bunkering operation के दौरान, बैठना नहीं है, Continuous राउंड लेना है, मॉनिटर करना है टैंक को bunkering के दौरान, और आपको कंपनी के रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करना है। अब बात करते हैं एक ऑयल इंसिडेंट रिसेंटली 28 अक्टूबर 2024 में हुआ था, जिसका वीडियो इस तरह का जो वीडियो है कि आपका ऑयल बहुत सारा गिर रहा है Singapore में शिप से, वो बहुत वायरल हुआ था। ये बेसिकली क्या है, एक तरह का बंकर ऑयल स्पिल है। ये बेसिकली क्या हुआ था कि किसी ऑयल ट्रांसफ़र के दौरान इक्विपमेंट का मैल फंक्शन के कारण या प्रोसीजर लैप्स के कारण ये हुआ। अब इस चीज़ होने के कारण इस कंपनी का जो शिप है, मतलब अगर सपोज इस शिप को पॉइंट ए से पॉइंट बी में जाना था, सपोज पॉइंट ए से पॉइंट बी में इस शिप को जाना था और ये इस पॉइंट पे रुका था बंकर लेने को Singapore पे। अब ये ए से यहाँ पे आके बंकर लिया, अब इसको जाना था बी पे, अब ये शिप बी तक नहीं जा पाएगा because इसको अब इन्वॉल्व होना पड़ेगा लीगल कॉम्प्लिकेशन पे, because क्योंकि ये ऑयल स्पिल किया है। इसके सारे बंदे जो जहाज पे हैं अब इनको लीगल एक्टिविटी के थ्रू गुजरना पड़ेगा, सबसे पूछताछ होगी, शिप के क्रू को अब थोड़ा प्रॉब्लम होगा, हैरासमेंट नहीं बोलूँगा because अब इंक्वायरी बैठेगी क्या हुआ किस लिए हुआ ये सब देखा जाएगा। सो, ऐसी चीज़ें ना हो, ये सिर्फ अवॉइड किया जा सकता है अगर आप अलर्ट रहें, आपको पता हो आपको क्या करना है, आपको क्या क्या चेक करने हैं, अगर कुछ होता है तो क्या एक्टिव एक्शन लेना है, तो ये चीज़ें आप अवॉइड कर सकते हैं। सो, आपको बेसिकली 28 अक्टूबर 2024 में Singapore पे ऐसा ऑयल स्पिल हुआ क्योंकि प्रोसीजर लैप्स और मैल फंक्शन के कारण। बट Singapore की अथॉरिटी जो है बहुत ही एक्टिव थी। उन्होंने क्या किया, 10 मिनट में ही ऑयल डिस्पेंट को सी में छोड़ दिया, जिससे आपका ऑयल स्पिल शोर तक नहीं पहुंच पाया, ठीक है। और उसके बाद उन्होंने पूरी सिचुएशन को कंट्रोल में ले लिया और ट्रैफिक को रोका नहीं, because Singapore में बहुत खतरनाक ट्रैफिक होता है और वो एक तरह का मीटिंग पॉइंट है। सो दोस्तों, आज की वीडियो में हमने जाना bunkering के दौरान बंकर चेकलिस्ट का इंपॉर्टेंस क्या है, SOPEP का इंपॉर्टेंस क्या है, bunkering में क्या-क्या हैजर्ड हो सकता है। अगर किसी ने पूछा बंकर में क्या-क्या हैजर्ड है तो आपको ये तीन चीज़ के नाम लेना है और इसको किस तरह आप ये कर रहे हैं। ऑयल स्पिल को आप SOPEP के थ्रू कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, फायर हैजर्ड को आप फायर वॉच और आप अलर्टनेस, जैसे आप फायर होज को लाइन करके रखे हो, फोम मॉनिटर को bunkering के जहाँ बंकर ले रहे हो उस साइड आप डायरेक्ट करके रखे हो, और कॉन्टेमिनेशन को कंटेन करने के लिए आप सैम्पलिंग कर रहे हो, प्रॉपरली इसको स्टोर कर रहे हो और उसके साथ साथ सैंपल को प्रॉपरली भेज रहे हो और डॉक्यूमेंट कर रहे हो ताकि कुछ भी हो तो आपके क्लेम में आसानी हो। दोस्तों, अगर आज की वीडियो में आपने कुछ सीखा है या जाना है तो प्लीज़ लाइक करें, प्लीज़ सब्सक्राइब करें और प्लीज़ शेयर करें। दोस्तों, मैं देख रहा हूँ कि आप सब वीडियो देखते हैं, आप लाइक भी करते हैं बट आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं। मेरा रिक्वेस्ट है कि Marine Engineering Hub जो चैनल है, ऐसे चैनल बहुत कम है जो आपको वीडियो बहुत सरलता के रूप में बताएंगे। सो मेरा रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अगर आपको ऐसी वीडियो और पानी है, जल्दी पानी है, सो प्लीज़ आप हमारा मेंबरशिप ज्वाइन कीजिए। बहुत बेसिक फीस है, forty nine rupees, eighty nine rupees, जो हम एक दिन में कहीं भी कुछ भी करते वक्त खर्च कर देते हैं। ये पैसा मैंने सिर्फ रखा है ताकि मैं इन पैसों से बच्चों के या गरीब का हेल्प कर सकूं। इनसे हम कुछ कमा नहीं रहे ना मैं कुछ कर रहा हूँ। तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करें और मेंबरशिप ज्वाइन करें अपने खुद के लिए, ताकि आप एग्ज़ाम जल्दी क्लियर कर सकें। अगर आपको मेरे से कांटेक्ट करना है, आप मेंबरशिप ज्वाइन करें, आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करेंगे और उसके बाद अपना डाउट आप मुझसे क्लियरिटी कर सक-, कर सकते हैं। ऐसी वीडियो पाने के लिए प्लीज़ देखते रहें Marine Engineering Hub को। Thank you friend.